Hello friends, आज हम बात करने वाले हैं LPG Terminal के एक नए topic के बारे में जिसका नाव है filter अब filter है वो बहुत important topic है तो चली शुरू करें अब जनरलिक filter कहाँ पर use होता है तो filter है वो LPG को clean करने के लिए filter का use होता है अब filter में दो तरीके की वहाँ पर screen रोती है एक होती है perforated screen और दूसरी होती है mess screen ठीक है जो perforated screen होती है वो देखी ये एक solid आप समझ लिजे एक पत्रा है उसमें hole कर दिए हमने ऐसी आपको लगेगी तो दूसरी आपको जाली वाली लगेगी है ऐसे ऐसे जाली है ठीक है तो येसी दो screen का use होता है अब सबसे पहला यहां पर basket filter अब यह filter है वो basket जैसा दीखता है इसलिए इसको बोलते हैं basket filter अब यह flange है उसके अंदर यह perforated sheet या फिर mesh screen दोनों में से एक बिठा देए ठीक है अब यह जो inlet है वहां से LPG आएगा और वो गिरेगा basket में अब basket में से वो चनके या फिर clean होके जाएगा outlet में ठीक यह बहुत simple arrangement है filter की दूसरा है y type filter अब y type यह shape के कारण उसको बोलते हैं y type filter अब यहां से जो LPG आएगा वो direct यहां बाहर नहीं चला जाएगा पर कहां जाएगा तो सबसे पहले LPG यहां पे आएगा फिर यह screen में जा जाएगा फिर clean होगा फिर यहां से निकलेगा बाहर एसे clean होके यहां से बाहर निकलेगा ठीक है और फिर निकल जाएगा अब यह filter की खास यह है कि इसमें जो कच्रा होगा वह last में यहां पे नीचे जमा हो जाएगा ठीक है और इस flange को खोल के आप कच्रे को निकाल भी सकत है ठीक है तीसरा है यहाँ पे टी टाइप फिल्टर अब यह जो वाई की तरह है ऐसे यहाँ पे टी टाइप फिल्टर अब यहाँ पे डाइरेक्ट यहाँ पे जो यहाँ से निकल जाएगा पर इसमें जो कच्रा होगा वो नीचे यहाँ पे गीरता चला जाएगा और यहाँ पर जमा होगा ठीक है यहां से जो स्क्रीन में से डायरेक्ट नहीं निकल सकता है इसलिए वो यहां पर क्लीन होके जाएगा और बाकी का यह कच्रा नीचे गिरेगा तो यह से जाएगा फिर यहां पर एक लीन होगा यहां से और फिर नीचे गिरेगा कच्रा और यहां से फ्लो है so thank you for watching